राजनीति में ऐसे बहुत ही कम नेता हैं जिन्होंने अपनी छवि को बिल्कुल साफ सुथरा रखा है। उनमें से एक का नाम है सचिन पायलट। वहीं दूसरी ओर कई नेता ऐसे हैं जो अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए ऐसे फैसले ले लेते हैं जो उनके जीवन पर यानी कि राजनीतिक जीवन पर कई सारे दाग छोड़ जाते हैं। कुछ लोगों का कहना है बेनीवाल नागौर के नीतीश बन चुके हैं। जी हाँ, क्यों बन चुके हैं और क्यों इस टाइप के दाग उनके राजनीतिक जीवन पर लग रहे हैं, बताएंगे आपको सब कुछ डिटेल में इस वीडियो में, इसलिए बने रहेगा आखिर तक हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा, आप देखना शुरू कर चुके हैं samvad, भारत का भारत के लिए। और इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है हमारे editor in chief Varun Bhansali ji. तो जिस तरीके से बॉलीवुड सेलिब्रिटीज के फॉलोअर्स होते हैं, वैसे ही हमारे नेता लोगों के भी फॉलोअर्स होते हैं। और जब वो लोग कई ऐसी बात कह देते हैं जो मन को छू जाती है, या कई लोग ऐसी बात कह देते हैं जो चुभ भी जाती है, ऐसे ही टैग दिए जाते हैं हमारे राजनेताओं को छवि पर, उनकी छवि पर। तो हनुमान बेनीवाल को नागौर का नीतीश क्यों कहा जा रहा है?
देखिए, समझना होगा इस बात को कि हनुमान बेनीवाल, किरोड़ीलाल मीणा और सचिन पायलट, ये तीन ऐसे नेता हैं राजस्थान में, या कुछ वक्त पहले तक तो ये तीन नेता थे, अभी भी शायद हैं, जिनके एक बुलावे पर लाखों लोग इकट्ठा हो सकते हैं। लेकिन इन लोगों को जरूरत है अपनी छवि को बरकरार रखने की। अब आप सचिन पायलट को देखें तो उन्होंने निष्ठा का अपार उदाहरण देते हुए इतना सब कुछ होने के बावजूद भी कांग्रेस छोड़ी नहीं, और इसको लेकर उनके फैंस, उनके फॉलोअर्स, उनके समर्थक बढ़ते ही जा रहे हैं। किरोड़ी लाल मीणा वो खड़े हैं अपने लोगों के लिए, इसलिए उनके फैंस बढ़ते जा रहे हैं। हनुमान बेनीवाल भी स्टैंड लेने के लिए अपनी बात पर लोग उनके कायल हुआ करते हैं, कायल हुआ करते थे। लेकिन अब जो है उन पर यह दाग लगने लगा है कि वो गुड़कना लोटा हो गए।
हम्म।
वो कभी आम आदमी पार्टी में जाते हैं, वो कभी आजाद समाज पार्टी में जाते हैं, कभी एनडीए का गठबंधन लेते हैं, कभी कहीं चले जाते हैं, कभी कहीं चले जाते हैं। अब इंडिया गठबंधन में आ गए, फिर उनको भी धमकाने लग गए। लेकिन आपको समझना पड़ेगा, ये दाग धोना हनुमान बेनीवाल के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज और चुनौती है, क्योंकि आज भी एक आशा उनके प्रति बहुत जबरदस्त है लोगों की कि कोई अगर स्टैंड लेने वाला नेता है तो वो हनुमान बेनीवाल है। उस आशा पर खरा उतरना बहुत जरूरी है, क्योंकि नागौर की, खींवसर की वो पब्लिक जो उन्हें बेइंतहा मोहब्बत करती है, लेकिन कभी वो किसी के साथ, कभी वो किसी के साथ इस तरह से आएंगे तो वो पब्लिक जो आपसे प्यार करती है वो भी कम होती जाएगी। और आप पर दारोमदार केवल नागौर का नहीं है, आप पर दारोमदार पूरी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी का है, जिसका नाम आप नाम के पहले आपने राष्ट्रीय लगाया है, जिसको आप भारत भर में ले जाना चाहते हो, इसीलिए आप विधायक से ज्यादा सांसदी को तवज्जो देते हो।
हम्म।
और पूरा जो आपका इमेज पूरे भारत भर में जा रहा है वो गलत जा रहा है। और आपको नागौर का नीतीश भी इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि नीतीश कुमार की तरह आप भी कभी इधर तो कभी उधर, कभी इधर तो कभी उधर होते जा रहे हो। ये जो हनुमान बेनीवाल कर रहे हैं वो उनकी इमेज को टार्निश करने वाला है और कहीं ना कहीं इस वजह से ही, या फिर ये भी एक वजह हो सकती है उमेदा राम की उनके पास से जाने की, क्योंकि समझ में आ रहा था उमेदा राम बेनीवाल को भी कि फ्यूचर क्या है।
जी।
आज हनुमान बेनीवाल है, कल नहीं रहेंगे हमारे साथ, या कौन बीजेपी के साथ या एनडीए के साथ या कांग्रेस के साथ, वो बदलते जाएंगे। इसलिए एक स्टेबिलिटी की जरूरत थी और वो लोग वहां मूव कर रहे हैं। आप देखिए इस विधानसभा चुनाव से, लोकसभा चुनाव से पहले भी और विधानसभा चुनाव से पहले भी कितने लोग आरएलपी छोड़कर भाजपा में भी शामिल हुए। ये समझने वाली बात है कि आपका ये बार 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 दल बदलना, गठबंधन का दल बदलना, ये आपके इंटरनल पार्टी में भी बहुत दिक्कत देता है और आपके जो बाहर समर्थक हैं, जो वोटर हैं, उनको भी कहीं ना कहीं बहुत निराश करता है। तो हनुमान बेनीवाल के लिए ये एक बड़ी चुनौती बनता जा रहा है, क्योंकि इससे उनकी जो पैठ है, वो जो दिलों में बसते थे, उसमें लगातार कमी आ रही है। आपने देखा होगा विधानसभा चुनाव के तुरंत बाद जब हनुमान बेनीवाल बहुत कम मार्जिन से विधानसभा चुनाव जीते थे, उनका एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें उनका एक समर्थक भी जिंदाबाद नहीं कर रहा था उनके साथ में, और उनको बोलना पड़ा कि भाई नारे तो लगाओ।
जी। हम्म।
इस कदर उनको गुस्सा आ गया था। ये गिरती हुई साख का एक नमूना था। उसको हनुमान बेनीवाल को पहचानना होगा कि कहीं ना कहीं निष्ठा और कहीं ना कहीं अपना एक क्रेडिबिलिटी बनाना बहुत जरूरी है।
देखिए, दिन बदलते हैं, समय बदलता है और उसका एग्जाम्पल आप सचिन पायलट को आप देख सकते हैं। क्या उन्होंने क्या कुछ नहीं सहा अपनी ही सरकार के नेताओं से, अपने ही साथ काम करने वाले कार्यकर्ताओं से, लेकिन जो उन्होंने अपनी शख्सियत का परिचय दिया है, जो उन्होंने अपने धैर्य का परिचय दिया है, आज उसको देखते हुए वो ना सिर्फ अपने देश में बल्कि विदेश में भी अपना डंका बजवा रहे हैं।
यही बात हनुमान बेनीवाल को भी समझनी होगी। उन्हें लंबी रेस के घोड़े की तरह देखना होगा। उन्हें ऐसा अपना राजनीतिक करियर प्रूव करना पड़ेगा कि राजनीति के अंदर वाले लोग भी और राजनीति के बाहर जो वोटर्स हैं, जो जनता है, वो वाले लोग भी उन पर बिल्कुल आंख बंद करके भरोसा कर सके कि ये हैं तो निष्ठावान रहेंगे, ये हैं तो जैसे वो अपने स्टैंड पे कायम रहते हैं, पार्टी के साथ भी कायम रहेंगे। इससे उनकी राजनीतिक करियर भी आगे बढ़ेगा, लोगों का भरोसा भी आगे बढ़ेगा। और ये बिल्कुल ठीक कह रही हैं चेतना आपकी, सचिन पायलट से ये बात बहुत सीखने वाली है कि भले ही क्षणिक पलों के लिए, कुछ सालों के लिए आपको इंसल्ट सहन करनी पड़े, आपको बिना पद के रहना पड़े, आपको लगातार अंदर खाने की धोखेबाजी सहन करनी पड़े, लेकिन आप निष्ठा बरकरार रखते हो, लोगों में जाना बरकरार रखते हो, अपनी क्षेत्र के प्रति, अपनी जनता के प्रति अपनी जिम्मेदारियां बरकरार जी, ये बरकरार रखते हो, तो आपको देर सवेर जरूर आपकी करनी का फल मिलेगा, अच्छा मिलेगा, सब्र का फल मीठा मिलेगा, बहुत मीठा मिलेगा।
जमीन से जुड़ाव उन्होंने कभी नहीं छोड़ा।
और जब वो मिलेगा तो उसके बाद आप बढ़ते ही चले जाओगे, क्योंकि आपकी पार्टी को, उनकी आला कमान को भी लगातार ये नजर आ रहा है कि इस शख्स ने इतने इतने भीषण इतने भीषण अपोजिट वातावरण में भी हमेशा निष्ठा का अपना झंडा जो है बुलंद रखा। चले गए भले ही इतने सारे लोग, चाहे ज्योतिरादित्य सिंधिया, आरपीएन सिंह, जतिन प्रसाद, ये सब दोस्त थे सचिन पायलट के, फिर गुलाम नबी आजाद, कपिल सिब्बल, ये सब पुराने लोग थे कांग्रेस के, वो सब छोड़ गए, लेकिन इन्होंने निष्ठा का बारंबार उदाहरण दिया। ये बताता है कि देर से सही सफलता मिलेगी। भरोसा ऐसा बनाना चाहिए सबके दिलों में कि उसकी कोई जगह ही नहीं ले पाए। और सच बात है ये, आज कांग्रेस अगर सोचती है ठंडे दिमाग से बैठकर, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी, कि हमारे सबसे ज्यादा निष्ठावान लोगों में सबसे ऊपर कौन आता है, तो सचिन पायलट उस फहरिस्त में काफी ऊपर आते होंगे।
जी।
यही वजह है, आप देखिए इस बार अमेठी से जिसको टिकट मिला और वो जीत गए, उन्होंने इतने साल भरोसा बनाया।
जी।
आज से पहले वो कैंडिडेट भी नहीं थे, उन्होंने म्युनिसिपल चुनाव भी नहीं जीता था, किशोर जी की बात कर रहा हूं मैं, और वो सीधा सांसद बन गए।
जी। हम्म।
समझने वाली बात है, आप जब भरोसा बनाते हो तो फल थोड़ा देर से मिल सकता है, लेकिन जब मिलेगा तो बहुत अच्छा मिलेगा और लंबे वक्त तक के लिए मिलेगा। ये सचिन पायलट से सीखना होगा, अमेठी के कैंडिडेट से सीखना होगा, और भी बहुत सारे लोग हैं जिनसे सीखना होगा। आप और किसी का नहीं तो हमारे प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एग्जाम्पल लीजिए। इतने साल अपनी जिंदगी के संघ को दिए, कितने साल, तीसियों चालीसियों साल दिए उन्होंने, और तब तक किसी पद की इच्छा नहीं रखी।
जी।
फिर बतौर बीजेपी कार्यकर्ता क्या नहीं किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आने वाले पत्रकारों को डायरिया भी बांटी है, बिना पैसे के इधर उधर घूमते हुए प्रचार भी किया है, किसी न, किसी के भी घर खाना मिल गया तो ठीक, नहीं मिला तो ठीक, वो खाना भी खाया है, और फिर वो चीफ मिनिस्टर बने।
जी।
तो निष्ठा अगर रखेंगे इस पूरी जर्नी में, उन्होंने बीजेपी के अलावा कभी कुछ सोचा भी नहीं। जब बीजेपी के केवल दो सांसद थे तब भी वो बीजेपी के साथ थे।
देखिए, संघर्ष और ईमानदारी का जो फल होता है वो हमेशा अच्छा ही होता है। और हनुमान बेनीवाल क्यों बार-बार इस तरीके से नाराजगी जाहिर करते हैं? क्योंकि उन्हें बार-बार ये फील हो जाता है कि हम छोटी पार्टी से हैं और हमारा यूज एंड थ्रो किया जाता है।
मुझे मुझे लगता है कि हनुमान बेनीवाल को पता होगा, ये जाहिर तौर पे पता होगा, लेकिन एक बार चिंतन मनन करके सोचना चाहिए कि एक वक्त पर बीजेपी के भी मात्र दो ही सांसद थे, मात्र दो ही सांसद थे। आज वो बीजेपी पिछले दस साल से तो सत्ता में रही ही, फिर से सत्ता में तीसरी बार आ चुकी है और वो भी अच्छे खासे नंबर्स के साथ। तो समझना पड़ेगा 240 से ज्यादा सीटें बीजेपी की है, समझना पड़ेगा इस बातों को हमें कि दो सीट से 243 सीट का सफर, इससे पहले वाले टेन्योर में 300 सीटों का सफर अगर बीजेपी पार कर सकती है तो आरएलपी भी वो बन सकती है। पर निष्ठा का उदाहरण देना होगा, निष्ठा के साथ ही रहना होगा। निष्ठा छोड़ी अगर बार-बार तो भरोसा नहीं रहेगा बरकरार। इस बात को समझकर हनुमान बेनीवाल को उन लोगों के लिए काम करना होगा जिन लोगों को उन पे भरोसा है और कहीं ना कहीं एक आइडियोलॉजी के साथ मिलकर काम करना होगा। ऐसे नहीं कि आपके पापा ने जिसके लिए बोला कि इस पार्टी के साथ मत जाओ, आप उनके साथ भी चले गए।
हम्म। और पिता पितृ पुत्र की जो जोड़ी याद की जाती है वो पायलट और पायलट के जो पिताजी हैं उनका एग्जाम्पल भी आप अच्छे से देखते हैं, सुनते हैं, लोग उन्हें कितना मानते हैं। इस
और उसकी वजह क्या रही? उसकी वजह ये रही, उसका रिजल्ट ये आया कि आज जाके देखिए दौसा में, जाके देखिए अजमेर में, सब राजेश पायलट और सचिन पायलट को मानो पूजते ही हैं, क्योंकि इतने साल जिसने अपने दिए, पिता ने दिए, फिर पुत्र ने दिए और निरंतर काम करते रहे, उन्हें पता है न क्षेत्र से धोखेबाजी करेगा ये, न पार्टी से धोखेबाजी करेगा ये, और लगातार हमारे लिए बना रहेगा, पद पर रहे ना रहे हमारे संग आता रहेगा, हमारी बात उठाता रहेगा, हमारे मुद्दे लड़ता रहेगा।
हम्म।
ये भरोसा पायलट अगर हनुमान बेनीवाल भी ले आते हैं तो तीसरा मोर्चा बनना बिल्कुल भी नामुमकिन नहीं है। वो बड़ा बन सकता है, साथ में कारवां बन सकता है, बहुत सारे लोग आ सकते हैं। मादा है हनुमान बेनीवाल में एक बड़ी पार्टी बनाने की, पर इन कुछ चीजों पर ध्यान देना भी बहुत जरूरी है।
और लंबी रेस का घोड़ा अगर उन्हें बनना है राजनीति में और अपने राजनीतिक करियर को बेदाग रखना है तो उन्हें ये सब फॉलो करना होगा। और अगर वो चाहते हैं कि आज वो हैं और नहीं हैं उसके बाद भी लोग उन्हें याद रखें तो इस परिपाटी पर उन्हें जरूर आगे बढ़ना होगा। तो ये तो थी हमारी राय, आपकी क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। कैसा लगा वीडियो ये बताना ना भूलेगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए संवाद, भारत का भारत के लिए। नमस्कार।
क्या आपके पास अपने बिजनेस, प्रोडक्ट या ई कॉमर्स का वीडियो एड है? अगर नहीं तो आप बहुत कुछ मिस आउट कर रहे हैं, क्योंकि एक वीडियो आपके लिए चार सेल्समैन जितना काम करता है और जहां चार सेल्समैन एक दिन में आपके बिजनेस को 40 लोगों को एक्सप्लेन करेंगे, वहीं एक वीडियो आपके बिजनेस को हजारों लोगों को एक्सप्लेन करेगा, जिससे आपकी सेल्स तो बढ़ेगी ही, साथ ही आपकी ब्रांड वैल्यू भी इंक्रीज होगी। इसीलिए मिशी मीडिया सॉल्यूशंस आपको देता है आपके बिजनेस को बढ़ाने के लिए वो वीडियो एड जिससे आपकी सेल्स चार गुना तक बढ़ जाएगी। तो अब आप किसका वेट कर रहे हैं? अभी कॉल कीजिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर और बनाएं अपनी new brand identity with new video ad.